हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत राशन कार्ड में नाम जुड़वाने के लिए आवश्यक दस्तावेजों के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा कि khadya_suraksha में नाम जुड़वाना पिछले कई महीनों से बंद था, लेकिन राजस्थान सरकार के द्वारा 1 अप्रैल 2022 से इस योजना के अंतर्गत नाम जोड़ने पुनः प्रारंभ कर दिए गए हैं। तो आप भी इस वीडियो में बताए गए दस्तावेजों को लेकर के नज़दीकी ई मित्र पर जाएंगे और अपने परिवार के सदस्य का नाम राशन कार्ड में जुड़वा देंगे। इसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके पास में होना जरूरी है, तो इसकी विस्तृत चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं इसके दस्तावेजों के बारे में। नंबर एक पर आपको जरूरत पड़ेगी राशन कार्ड की, जो कि प्रत्येक परिवार का एक अलग राशन कार्ड होता है और उसमें अपने परिवार के पूरे सदस्यों का नाम होता है। दूसरे नंबर पर जरूरत पड़ेगी आधार कार्ड की, जो कि भारत के प्रत्येक व्यक्ति की एक विशिष्ट पहचान होती है। आप जिस व्यक्ति का राशन कार्ड में नाम जुड़वाना चाहते हैं उसके आधार कार्ड की जरूरत पड़ेगी। तीसरे नंबर पर जिस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ने वाली है वह डॉक्यूमेंट अति आवश्यक है, तो उस डॉक्यूमेंट के बारे में ज़रूर जान लीजिएगा। नंबर फोर पर ज़रूरत पड़ेगी श्रमिक कार्ड की, जो कि श्रम विभाग के द्वारा जारी किया गया एक कार्ड होता है। अगर ये कार्ड आपके पास में नहीं है तो आप इसके स्थान पर नरेगा जॉब कार्ड या फिर पेंशन पीपीओ भी काम में ले सकते हैं। नंबर फाइव पर जरूरत पड़ेगी आवेदन फॉर्म की, जो कि आपको नज़दीकी ई मित्र पर मिल जाएगा। उस फॉर्म पर ग्राम सेवक और पटवारी के हस्ताक्षर करवाने होंगे। इसके बाद में नंबर सिक्स पर जरूरत पड़ेगी परिवार के मुखिया की एक पासपोर्ट साइज फोटो की। नंबर तीन पर जिस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ने वाली है वह है जन आधार कार्ड, जो कि प्रत्येक परिवार का एक कार्ड होता है। उसमें परिवार के सभी सदस्यों के नाम होते हैं। आप जिस सदस्य का राशन कार्ड में नाम ऐड करवाना चाहते हैं उस सदस्य का नाम जन आधार कार्ड में होना जरूरी है। ये सब डॉक्यूमेंट लेकर के आप ई मित्र पर जाएंगे और वहां पर अपने राशन कार्ड में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत अपने सदस्य का नाम जुड़वा सकते हैं। वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी जरूर कीजिएगा। ऐसी ही अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।